राज्यस्थान के मुखमंत्री आ जाएं और दसलाख रुपे देके घड़ियाली वासु फेंग जाएं इसको हम बरदास्त करने वाले नहीं है जिस बेरे में से उसको नगन किया गया मारा पीटा गया एक किलूमीटर तक नगन वस्ता में जुलूस निकाला गया मानवता को सर्मसार करने वाली घटना मनी पूर पर हाय तोबा मचा दे पर्थिपक्ष के लोग कॉंग्रेस और राहुल गांदी वहां पहुंच जाएं और यहां गेलोज साब उस पर परदा डाने इसलिए हम कहना चाहेंगे राहुल की बहन जो क्रियंका जी हो कहती है कि मैं लड़की हूँ लड़ सकती हूँ तो यहां के लड़की के आके बदहाली देखो कैसी बदहाली की गई है तो जो कानून की इस्तिती बिगड़ी है इस राज में भीलवारा की घटना आपने देखिए थाना गाजी में पूंद के बैठा हुआ है और यहां कोई भी दलित हो आदिवासी हो महीला हो कोई भी स्वरक्षित नहीं है भेका वातावन है भेमुक्त लोग हो इसलिए राजस्थान को घहलों से मुक्त कराया जाए उनको बरफास्त किया जाए हमारी यह मांगे अभी यहां जो सरकार है अपनाती है आपको पता है कि भीलवारा में घटना हुई थी बहुत अच्छा किया उनको 25 लाक दिये स्थाई नोकरी दी थाना गाजी की जो घटना हुई थी उसमें पैसे दिये और पक्का मकान जैपुर में बनाके दिया सिपाई की नोकरी दी इसको दसलाक रुपे दे ग तो राजस्तान में जहां के वहां उसको वैसे ही मकान के बना के दें जैसे थाना गाजी के गेंगरे पी दिया था तो डिस्क्रिमिंटिस नोड़ भेद भाव नहीं होना चीए पैकेज में एक और आखिर में पुलिस को लेट पता क्यों लगा दूसरा आखिर में 24 गंटे य क्यों हुए तो इसके लिए प्री पुलिस दोसी है और किसका दभाव था तो प्लिस के दोसी लोगों के खिलाब भी कारवाय हो पर मक्ष't यह मुख्们त्री को प्रहने का दिखार नहीं उसे बर्कास्त किया जाए मुख्ध मंथल्य को और परिवार को मुख्ध किया जाए व कि प्रवार को दरा रहिए भार जाओ तो बयान यह मत देना यह कर दिया वो कर दिया और हम नहीं चाहते कि पुलिस उनको बंधक बनाके रखे लख हुं को पूरे परवार को छोड़ा जाये ये समय हम देखे जा रहे हैं मानने अमेस्रा दो से बात को परोगहां ऑद फिर नहीं ही दन्य देंगे मुख मंतरी बरखास्त हो आजिवासी परवार को मुक्त करो और कम से कम 25 लाक रुपे और सरकारी नोकरी चाह सिपाई की हो चाह पोरेस्ट केटल गार्ड की हो चाह LDC की हो उसके क्वालिफिकेशन के साब से इस्थाई नोकरी दी जाए इन मांगों को लेके हम अगर इनों पू का चीर हरन जो ऐसे हुआ है ऐसा हम देख नहीं सकते हैं ऐसा तो दरौपदी का भी नहीं हो